Pakhi ने Sai का हाथ पकड़कर क्या कहा? जी हाँ दोस्तों, सीरियल Gum Hai Kisi Ke Pyar Mein आने वाला एपिसोड और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। आपको देखने को मिलेगा कि किस तरह फाइनली Pakhi को जो है वो होश आ जाता है और Virat जो है वो Sai का बहुत thank you करता है। सीरियल की शुरुआत में आप देखेंगे किस तरह Sai जो है वो बहुत खुश होती है क्योंकि Pakhi बिल्कुल ठीक हो जाती है। तो वहीं Virat को आप देखेंगे, Virat Sai का हाथ थाम कर कहता है, thank you Sai, तुमने हमारे लिए इतना किया, मेरे परिवार के लिए तुमने Pakhi की जान बचा ली, क्योंकि अगर सबको पता चलता Pakhi की जान नहीं बची तो सबके सब मुझे ब्लेम करते। और आपने देखा भी था कि कैसे जब Pakhi की डेथ की खबर डॉक्टर ने बताई थी तो सबके सब परेशान हो गए थे और सबने Virat को ही ब्लेम करना शुरू कर दिया था। तो वहीं अब जहां आपने देखा कि किस तरह Sai ने Pakhi को ठीक कर दिया है और वहीं जो Virat है वो Sai का बड़े ही प्यार से हाथ थामता है और उसको thank you बोल रहा होता है। लेकिन तभी जो है Pakhi को होश आ जाता है और Virat और Sai को ऐसे देखकर Pakhi गुस्सा हो जाती है। Pakhi के मन में फिर बहुत सारे सवाल आ जाते हैं। Pakhi वही सब सोचने लगती है कि कैसे बस में तो Virat मुझसे इतनी सारी बातें कर रहा था, कैसे बस में Virat जो है वो बार-बार मुझे मनाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन यहाँ देखो ये दोनों फिर से एक दूसरे का हाथ पकड़ के खड़े हैं। तो ये सब देखकर भाई Pakhi फिर से बहुत उल्टा सीधा सोचने लगती है। तो वहीं आप देखेंगे जैसे ही Virat चला जाएगा और Sai Pakhi की तरफ देखेगी, Pakhi को होश आ जाता है, Sai बहुत खुश हो जाती है। Sai Pakhi का हाथ पकड़ के कहती है, thank you, आपको होश आ गया, पता है बाहर कितने परेशान थे सबके सब। ये बात सुनकर Pakhi जो है वो गुस्से से Sai को देख रही होती है। तभी Sai जो है वो कहती है कि बप्पा का बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ मैं कि आपको होश आ गया और मेरी मेहनत जो है वो कामयाब हो गई। इस पर Pakhi जो है वो Sai से कहती है कि क्या तुम भी खुश हो, तुम्हें तो इतना अच्छा मौका मिला था, तुम मुझे मार भी सकती थी, लेकिन तुमने ऐसा क्यों नहीं किया। इस बात पर Sai गुस्सा हो जाती है और कहती है कि आपके मन से इतनी सारी गलत फहमी जो है वो कब निकलेंगी Pakhi दीदी, मुझे नहीं पता आपके दिमाग में क्या चलता रहता है, लेकिन मैं एक डॉक्टर हूँ और मैंने उसी के नाते आपकी जान बचाई है। तभी आप देखेंगे किस तरह Pakhi जो है वो Sai से बहुत बड़ा सवाल पूछ देती है। अब वो कौन सा बड़ा सवाल होगा तो चलिए बताते हैं। तभी Pakhi पूछती है कि Sai अगर एक बात बताओ, उस खाई में मैं और तुम दोनों होते तो Virat किसको बचाता, मुझ में और तुम में से किसी एक को ही बचाना होता तो Virat किसका हाथ थामता। इस बात पर Sai जो है गुस्सा हो जाती है और Sai कहती है इस बात का जवाब तो आप अपने पति से ही पूछिएगा। इस बात पर Pakhi कहती है कि नहीं, मुझे ये बातें तुमसे ही जाननी है, लेकिन Sai के पास कोई जवाब नहीं होता। लेकिन भाई जहाँ Pakhi के दिल में अभी भी इतनी गलत फहमियां हैं तो Pakhi का आगे डिसीजन क्या होने वाला है हमें कमेंट करके जरूर बताइए आपको क्या लगता है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। टीवी और बॉलीवुड की जुड़ी हुई तमाम अपडेट के लिए जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप ये वीडियो हमारा फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो जल्दी से इसे भी लाइक कर दें।